Hello guys, good evening. So guys, मैं INSIGHTS के भी आपको पता ही करवाने स्टार्ट किए हुए हैं। तो गाइस अक्टूबर में मैंने first, second and third, fifth October के करवा चुकी हूँ, ये सिक्स्थ अक्टूबर के हैं। तो गाइस काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे, मतलब कमेंट्स में मैंने जितना भी देखा तो कह रहे कि मैम इनसाइट से करवाओ, बलियान से मत कराओ। तो गाइस आप देख लो दोनों सेम ही हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से करवा लिया करूँगी, बल्कि मेरे को तो ईजी पड़ेगा अगर मैं यहाँ से करवाऊँगी, ठीक है। तो गाइस जो पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि अभियान, तो गाइस पीएम स्वनिधि योजना हमने नॉर्मली की हुई है, लेकिन अभी ये न्यूज़ में क्यों है ये हमने नहीं की है। विजन में एफ ए टी एफ भी हमने अभी नहीं किया है। तो गाइस ये कुछ कवर्ड ऐसे करते हैं टॉपिक्स के पहले प्रीलिम्स एंड कम मेंस दोनों के लिए जो इंपॉर्टेंट है, और फिर प्रीलिम्स स्पेसिफिक करते हैं, ठीक है। तो जो कमात पैनल प्रोजेक्ट है ये भी हमने नहीं किया है। बाकी गाइस ये हमने कर लिया था नोबेल प्राइज इन मेडिसिन, और कल हमने नोबेल प्राइज इन फिजिक्स भी पढ़ लिया है, ठीक है, कि किस तरह से हेपेटाइटिस सी के जो वैक्सीन को इन्वेंशन के लिए क्या मिला हुआ है उनको नोबेल प्राइज मिला, ठीक है। Forty percent of the Amazon rain forest is a tipping point to become savanna. तो गाइज ये हमने डिस्कस नहीं किया विजन में। इकोसिस्टम सर्विसेज हमने डिस्कस कर लिया था कि किस तरह से जो दिल्ली जू, दिल्ली जू है वो इकोसिस्टम सर्विसेज हमें प्रोवाइड कर रहा है, तो इसको हमने काफ़ी अच्छे से कवर किया था विजन में। अब हम प्रीलिम स्पेसिफिक देखें तो युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध ये हमने नहीं किया, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी भी नहीं किया, ये हमने कर लिया तो coalition for epidemic preparedness and innovation. इसके अंदर हमने ये पढ़ा था किस तरह के हमने अभी एक एग्रीमेंट हुआ है, अ, जो मतलब कि उनको डेजिग्नेट किया, जो डीबीटी के अंदर एक इंस्टीट्यूशन है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो वैक्सीन है उसकी एफिशिएंसी को मेज़र कर सके, तो हमने किया था विजन में। स्मार्ट मिसाइल पे हमने कवर किया था। वायनाड कोझिकोड टनल प्रोजेक्ट, अ, लॉन्च, ये भी हमने करा था कि केरला में सेवन किलोमीटर की। वर्ल्ड हैबिटेट डे ये नहीं किया, व्हाट इज एडजॉर्नमेंट ये भी नहीं किया, डेयरिंग सिटीज कॉन्फ्रेंस ये भी नहीं किया। तो चलिए देख लेते हैं, हम पढ़ लेते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपना स्टार्ट करेंगे स्वनिधि, पीएम स्वनिधि योजना। तो गाइस इसमें कॉन्टेक्स्ट सबसे पहले यही है कि देखो ये न्यूज़ में क्यों था, न्यूज़ में इसलिए था, अभी जो स्विगी आपको पता जो फूड टेक मेजर है उसने क्या है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया किसके साथ, ministry of housing and urban affairs के साथ, ताकि हम क्या कर सकें जो इंडिया के स्ट्रीट फूड वेंडर्स हैं, मतलब कि जो रेडी पे काम करते हैं या ठेला लगाते हैं, उन लोगों को क्या कर सकें ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे लेके आ सकें। ये इनिशिएटिव किसके अंडर है, पीएम स्वनिधि योजना के अंडर है, जो कि पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर जो स्कीम आई थी उसी के अंडर उसका पार्ट है, ताकि हम क्या कर सकें ये जो वेंडर्स हैं इनका भी बिजनेस ग्रो कर सके जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुआ है due to Covid nineteen pandemic. अब हम इस स्कीम का एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं। देखो गाइस आपको पता ही है माइक्रो क्रेडिट फैसिलिटी है, इसमें हम क्या करेंगे near about fifty lakh street vendors को हम क्या करेंगे अफोर्डेबल लोन देंगे अप टू रुपीज़ टेन थाउजेंड, ठीक है, जिनका बिजनेस ऑपरेशनल है कब तक, चौबीस मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी तक, मतलब जब वो पहले ही ऑपरेशन में थे, ये नहीं कि अभी अगर वो बाद में शुरू है तो उनको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। ये जो स्कीम है ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक वैलिड है, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। देखो गाइस ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि स्कीम को इंप्लीमेंट कौन करेगा, सिडबी करेगा, that is the small industry development bank of India इसको इंप्लीमेंट करेगा। ये क्या करेगा, अब जो भी जो इंस्टीट्यूशंस हैं जो इनको लोन देंगे उनको क्रेडिट गारंटी भी प्रोवाइड करेगा। क्रेडिट गारंटी कौन प्रोवाइड करेगा, through credit guarantee fund trust for micro and small enterprise, ठीक है। सपोज करो मैं बैंक हूँ, मैंने आपको पैसे दिया दस हज़ार रुपये, लेकिन मुझे भी तो डर है ना कि कल आप मेरे को चुकाओ ना चुकाओ तो मेरे दस हज़ार रुपये मर ना जाए, तो इसलिए क्या ये क्रेडिट गारंटी फंड होता है, जो आपको गारंटी देता है कि ठीक है आपका पैसे नहीं मरेगा, ठीक है। लोन्स इसके अंदर जो स्कीम है, कौन कौन इसके अंदर लोन्स ले सकते हैं, तो मैंने आपको यही बता दिया, जो वेंडर्स हैं वो दस हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं, जो आपको फिर विद इन वन ईयर के मंथली इंस्टॉलमेंट में आपको रीपे करना होगा, वापस करना होगा। इसमें यही बताया कि अगर आप लोन को टाइम टाइमली पेमेंट कर देते हैं या अर्ली रीपे कर देते हो तो आपको सब्सिडी मिलेगी आपके लोन पे सेवन परसेंट पर एनम की, ठीक है, थ्रू डीबीटी, ठीक है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मतलब यही होता है कि आपके खाते में डायरेक्ट पैसे आ जाएंगे। अगर आपने अर्ली मतलब कि लोन को जल्दी पेमेंट कर दिया तो उस पर कोई पेनल्टी नहीं लेगा, ठीक है। गाइस आपको पता होगा अगर आप कार लोन या हाउस लोन लेते हैं, अगर सपोज करो दस साल का लोन लिया या पाँच साल का लोन लिया, अगर आप अर्ली रीपेमेंट ऑफ लोन कर देते हो तो वो करते नहीं है, ठीक है, तो उस पर पेनल्टी लगती है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, अगर आप अर्ली कर रहे हो तो कोई पेनल्टी नहीं लेगी। एलिजिबल कौन कौन है, देखो ये स्कीम सबके लिए एप्लीकेबल है। वेंडर्स जो भी हॉकर्स होते हैं, ठेला वाला, रेडी वाला, जो जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में उनको जो भी बोलते हैं, जो भी गुड्स एंड सर्विसेज को सप्लाई करते हैं उन्हें वो लोग एलिजिबल है, ठीक है। तो गाइस यही था इस न्यूज़ में, हमने ये सब देख लिया कि क्या वैलिडिटी है, कौन इसको इंप्लीमेंट करेगा, सिडबी करेगा, एलिजिबल कौन कौन है ये भी हमने देख लिया, जिसका मार्च 2020 तक जो ऑपरेशन में थे, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने देख लिया, सेवन परसेंट सब्सिडी मिलेगी अगर टाइमली पेमेंट कर देंगे। सिडबी क्या होता है गाइस ये आप देख लेना, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही है। आगे बढ़ते हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। देखो आपको पता है ये financial action task force last year काफ़ी टाइम मतलब कि न्यूज़ में रही थी और हमने इसको P T three sixty one international relations में कवर भी किया था। तो अभी आपको पता है जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है उसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखी हुई है, ठीक है। तो अभी क्या है वो डिसाइड करेगी कि जो पाकिस्तान का जो ग्रे लिस्ट में उसको रखा है उसको स्टेटस क्या रहेगा, वर्चुअल मीटिंग में उसको डिसाइड करेगी, ठीक है। इसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में कब रखा था, जून 2018 में रखा था। अब गाइस आपको सबसे पहले यही पता होना चाहिए एफ ए टी एफ है क्या। देखो ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, 1989 में एस्टेब्लिश हुई थी और जी सेवन का ही इनिशिएटिव था। जी सेवन के अंदर सेवन कंट्रीज है, मैंने आपको बताई हुई है, ठीक है। तो आप मुझे बताना कमेंट करके। ये पॉलिसी मेकिंग बॉडी है जो इसलिए काम करती है। देखो इसका मेन एम यही है कि मनी लॉन्ड्रिंग और जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग है उन्हें कॉम्बैट करना, ठीक है। ये पॉलिसी मेकिंग बॉन्डिंग है which works to generate the necessary political will to bring about national legislative and regulatory reforms in various area. इसका जो सेक्रेटेरिएट है कहाँ पे है, organisation of economic cooperation development के हेडक्वार्टर पेरिस में ही है। अब इसके रोल्स क्या फंक्शंस हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं उनको देखता है, गाइडलाइंस बनाता है ताकि वो क्या कर सके, मनी लॉन्ड्रिंग को कम्बाट कर सके। देखो इनिशियली इसका काम यही था, मनी लॉन्ड्रिंग को कम्बाट करना। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या होता है, ब्लैक मनी को आप वाइट मनी में ट्रांसफॉर्म करते हो, शो करते हो, मतलब कि टैक्स नहीं देते उस मनी को हम क्या बोलते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग। अक्टूबर 2001 में क्या इसने अपने काम को एक्सपेंड करके क्या करा, इसने टेररिस्ट फाइनेंसिंग का भी काम लिया कि ये क्या करेगा, कॉम्बैट करेगा टेररिस्ट फाइनेंसिंग। अप्रैल 2012 में इसने और एफर्ट्स को ऐड किया और अपना काम और एक्सपेंड करके क्या कर लिया कि जो प्रोलिफरेशन होता है, मतलब जमाखोरी होते हैं न्यूक्लियर वेपन्स का, जो वेपन्स जो मास डिस्ट्रक्शन के होते हैं उन्हें क्या करेगा, काउंटर करेगा, उन्हें एड्रेस करेगा। अब कंपोजिशन देख लेते हैं। एफ ए टी एफ में करंटली थर्टी सेवन मेंबर्स होते हैं और टू रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो, जो दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन वो है Which represent most major financial centres in all the parts of the globe ठीक है? ये ऑब्जर्वर्स भी हैं इसके अंदर और एसोसिएट मेंबर्स भी हैं। देखो इसका ऑब्जेक्टिव यही कि हमने क्या करना है स्टैंडर्ड सेट करता है गाइडलाइन सेट करता है to promote effective implementation of legal regulatory and operation measures ताकि हम, देखो काम मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, उसका काम क्या है मनी लॉन्ड्रिंग को कॉम्बैट करना टेररिस्ट फाइनेंसिंग को कॉम्बैट करना, या फिर जो भी अभी हमने देखा जो वेपन्स है मास डिस्ट्रक्शन के, उनके प्रोलिफरेशन को रोकना, ठीक है? अब इस ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट क्या होता है? देखो कुछ क्या होता है, अगर सपोज़ करो जब भी एफ़ ए टी एफ़ किसी भी कंट्री को ब्लैक लिस्ट या ग्रे लिस्ट में रखता है, वो क्यों रखता है? इसका मतलब आप उसकी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे लिस्ट या उसमें रखता है ग्रे लिस्ट में, तब आप उसके जो रूल्स हैं रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे तो आपको रखता है। तो वो ग्रे लिस्ट में अगर आप ब्लैक लिस्ट में अगर आपको रख रहा है तो उन कंट्रीज़ को हम क्या बोलते हैं? नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज या टेरिटरीज भी बोलते हैं। मतलब कि वो एफ़ ए टी एफ के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे तो उन लोगों को हम क्या करते हैं? ब्लैक लिस्ट में रख देते हैं। इन कंट्रीज ये कंट्रीज़ वो होती हैं जो मेनली टेररिस्ट फंडिंग को सपोर्ट करती हैं मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करती हैं, ठीक है? एफ़ ए टी एफ़ क्या करता है? जो भी ब्लैक लिस्ट के जो रूल्स होते हैं उनको रेगुलरली क्या करता रहता है? रिवाइज करता रहता है, मॉडिफाई करता रहता है, कभी भी कुछ ऐड भी कर सकता है, डिलीट भी कर सकता है, ठीक है? ग्रे लिस्ट में क्या होता है, कंट्रीज इनको सेफ कंसीडर किया जाता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग को सपोर्ट करती हैं। इस वजह से इन कंट्रीज को हम क्या कर देते हैं, एफ़ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में रखा जाता है। इन्हें क्या करते हैं, इनको एक वार्निंग दी जाती है। अगर हम किसी भी कंट्री को ग्रे लिस्ट में रख रहे हैं तो एक तरह से वार्निंग होती है कि अगर आपने इन रूल्स को कंप्लाई नहीं किया तो आपको ब्लैक लिस्ट में भी रखा जा सकता है, ठीक है। अब ग्रे लिस्ट में अगर आप किसी भी कंट्री को रख देते हो तो वो उसको क्या क्या डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ती है। सबसे पहले जो भी I am F, world bank या जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है, ये जो भी इकोनॉमिक सेंक्शंस होते हैं वो नहीं देते। दूसरी बात क्या, कोई भी लोन्स अगर किसी भी कंट्री को चाहिए through I M F, world bank, A D B, तो वो उसको नहीं मिलते। इंटरनेशनल ट्रेड में भी क्या है, इसको घाटा मिलता है, और दूसरा इंटरनेशनल भी क्या है, इनको बॉयकट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज, ठीक है। तो आप देख सकते हो पाकिस्तान की परफॉर्मेंस क्या क्या तक रही है, ठीक है। अब नेक्स्ट न्यूज़ पे बढ़ते हैं हम। तो गाइस इसमें साफ साफ देखा होता है कि कौन सा जीएस पेपर के अंडर कौन सा टॉपिक है, ठीक है। तो गाइस ये कमात पैनल प्रोजेक्ट, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स में है। तो अभी क्या है, देखो कमात पैनल प्रोजेक्ट इसलिए बताया गया था, देखो सुप्रीम कोर्ट ने अभी सेंटर और आरबीआई दोनों से पूछा है कि जो केवी कमात कमेटी को हमने बैठाया था उसने जो रिकमेंडेशन दी थी, आपने क्या स्टेप्स लिए हैं उस कमेटी की रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करने पे। अब केवी कमात कमेटी को हमने क्यों बैठाया था, ताकि देखो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स इतना अफेक्ट हुए हैं, उनकी, उनका जो इकोनॉमी है पूरी तरह से इम्पैक्ट हुई है, तो उन सेक्टर्स को हम किस तरह से बेल आउट कर सकें, फाइनेंशियली उनको स्ट्रॉन्ग कर सकें वापस, ठीक है। तो इसलिए क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने अभी सेंटर और आरबीआई को बोला कि आपने क्या स्टेप्स लिए हैं to implement the recommendations of K V Kamath committee. देखो बैकग्राउंड क्या है, देखो गाइस अभी आपको पता है जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक शुरू हुई थी तो आरबीआई ने बोल दिया था कि आपको जो लोन्स हैं, मतलब कि जो इंटरेस्ट है, एक सेकेंड, पिटीशन फाइल हुई थी ये क्या है कि कि मतलब कि देखो लाइक बोरोवर्स हैं, जैसे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स हैं, चाहे ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, चाहे एनबीएफसी सेक्टर हो गया, चाहे रियल इस्टेट सेक्टर हो गया, देखो ये लोगों ने क्या लोन लिया हुआ है, तो उनका जो अब बोरोवर्स हैं जो सफ़र कर रहे हैं पोस्ट पेंडेमिक, मतलब कि अगस्त दो हज़ार सॉरी इकतीस अगस्त के बाद जो इनका मतलब कि इनको बोला गया था कि जो आपको अभी लोन देना है या फिर जो ऊपर का आप जो पैसा है इंटरेस्ट देना है उसको क्या कर दिया गया था, पोस्टपोन कर दिया था कि चलो आप छः महीने तक नहीं भी दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अब क्या किया है इन लोगों ने रिट पिटीशन फाइल करी है ये बोल के कि बोरोवर्स को क्या है कहीं ना कहीं सफ़र करवाया जा रहा है, क्योंकि उन पर क्या है कंपाउंड इंटरेस्ट लिया जा रहा है, मतलब कि इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लिया जा रहा है, इसलिए क्या है केवी कमात कमेटी को बैठाया गया है। अब कमेटी को कब सेटअप किया था, इसी साल अगस्त में बैठाया गया था। आरबीआई ने इस कमेटी को सेटअप किया है जिसका हेड कौन है, केवी कमात कमेटी, जो किस पे काम कर रहा है, on restructuring of loans which are impacted by COVID nineteen pandemic, ठीक है। अब कमेटी ने क्या किया है, कुछ पैरामीटर्स को रिकमेंड किया है कि किस तरह से हम फॉर वन टाइम कर सकें रिस्ट्रक्चर ऑफ कॉर्पोरेट लोन। अब देखो कमेटी ने क्या क्या रिकमेंडेशन दी है। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्रेडिट अप्रोच अपनाएँगे। ग्रेडेड अप्रोच का मतलब क्या है, हम ग्रेड वाइज क्या करेंगे, चीज़ों को डिवाइड करेंगे, ठीक है। अब ग्रेड मतलब कि जो बोरोवर्स हैं उनकी सिविरिटी, मतलब कि कोविड की वजह से किस बोरोवर पे, सपोज करो तीन लोग हैं, इन्होंने बैंक से लोन लिया हुआ है, अब कोविड की वजह से किस पर सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा है, अगर इस पर सबसे कम इंपैक्ट पड़ा तो इसको माइल्ड रखेंगे, फिर मॉडरेट रखेंगे, फिर हम सीवियर रखेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या पढ़ेंगे, जो भी स्ट्रेस्ड अकाउंट्स हैं उनको हम रिस्ट्रक्चर करेंगे बेस्ड ऑन सिविरिटी, मतलब कौन कितनी बुरी तरह इंपैक्ट हुआ है उसको करेंगे। बैंक्स क्या करेगी, उन अकाउंट्स को क्लासीफाई करेगी into mild, moderate and the severe, जो भी कमेटी ने रिकमेंड करी है। फिर हमने बोला कि फाइव फाइनेंशियल मैटर्स हैं जो हम क्या करेंगे, किसी भी जो सेक्टर है उसकी हेल्थ को जो डिफिकल्टीज फेस कर रही है उस हिसाब से करेंगे, ठीक है। तो आप देख लेना कौन कौन सेक्टर्स हैं, पैरामीटर्स हैं, जैसे total outside liabilities to adjusted tangible net worth, total debt to earning before interest, taxes, depreciation and amortisation, debt service coverage ratio हो गया, current account ratio and average debt service coverage ratio हो गया। तो ये सब क्या है डिफरेंट पैरामीटर्स हैं जो इस सबको देखेगा। छब्बीस सेक्टर्स हैं जिनको आइडेंटिफाई किया, जैसे auto sector, aviation sector, construction sector, hospitality sector, power, real estate and tourism sector, ठीक है। अब इस रिकमेंडेशन का क्या एप्लीकेबिलिटी है, देखो सबसे पहले क्या करेगी कमेटी, क्या करेगी उन स्क्रूटनाइज मतलब इन्वेस्टिगेट करेगी रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ लोन्स जिनका मैटर, जिनका जो रुपीज़ है वो अबव कितना है, fifteen hundred crore. The resolution under this framework ये सिर्फ उन्हीं बोरोवर्स पे एप्लीकेबल है जो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हुए हैं on account of Covid. Only वो बोरोवर्स इसी के अंडर क्लासीफाई किए जाएँगे। तो गाइस ये हमने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोर्ट में भी पढ़ा था, जो लोग इफेक्ट हुए हैं before like which are less than thirty days as at March one twenty twenty are eligible under this framework, ठीक है। अब ये मेजर्स लेने नेसेसरी क्यों है, क्यों है भाई, देखो सबसे पहले क्या है, जो कॉर्पोरेट सेक्टर का जो डेप्ट है, जो मतलब कि जितना उधारी में वो है अभी, वो 15.52 लाख करोड़ के हैं, जो कोविड नाइन्टीन के बाद आया है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन से पहले भी जो कॉर्पोरेट सेक्टर था वो ऑलरेडी कितने डेप्ट में था, नियर अबाउट 22.2 लाख करोड़ में था, ठीक है। मतलब इफेक्टिवली अगर देखा जाए जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो नियर अबाउट 37.72 करोड़ के डेप्ट में है, which is that is the 72% of banking sector dept to industry. This is almost 37% of total non food bank credit. इसके अलावा क्या है, जो कंपनीज डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में, जैसे रिटेल सेक्टर में, होलसेल ट्रेड में, रोड्स में, टेक्सटाइल्स में, वो भी स्ट्रेस फेस कर रहे हैं। सेक्टर जो अंडर स्ट्रेस हैं, मतलब कोविड से पहले ही जो स्ट्रेस में है वो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स हैं, जैसे NBFC, power sector, steel, real estate and construction sector, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको समझ में आया होगा। बाकी हमने पढ़ ही लिया था नोबेल प्राइज जो उसको मेडिसिन में मिला है, ठीक है। ये डिफरेंस गाइस आप देख लेना क्योंकि ये अच्छा लगा मेरे को, हेपेटाइटिस ए से लेकर हेपेटाइटिस ई के बीच में क्या क्या डिफरेंस होते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पढ़ते हैं। 40% जो अमेजन फॉरेस्ट है वो कहीं ना कहीं के सवाना फॉरेस्ट बनने के पॉइंट पे है। तो गाइस आपको पता है जो हमारा अमेजन रेन फॉरेस्ट है वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो अभी क्या है, नासा के द्वारा जो एक प्रोजेक्ट है global fire emission database project, उसके द्वारा एक स्टडी कंडक्ट की गई है कि अमेजन फॉरेस्ट की क्या सिचुएशन है, क्या स्टेट है, तो उस पर स्टडी कंडक्ट की गई है, तो रिपोर्ट को रिलीज़ किया है, ठीक है। फाइंडिंग्स क्या है, देखो फाइंडिंग्स यही है कि जो 2019 में जो फायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा अनप्रेसिडेंटेड थी, मतलब कि हम नहीं एज्यूम कर सकते कितना ज़्यादा उसने डिस्ट्रक्शन की है। थाउजेंड ऑफ फायर्स हुई हैं जिसने 7600 स्क्वायर किलोमीटर को ऑलरेडी बर्न कर चुके हैं बाय अक्टूबर 2019। और जो फायर्स अभी 2020 में हुई वो तो बहुत ज़्यादा हुई हैं एज़ कंपेयर टू 2019, और 2020 भी कंप्लीट भी नहीं हुआ। इसके अलावा आपको पता है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से भी क्या है, अटेंशन काफ़ी ड्रॉन हुई है, इंटरनेशनल अटेंशन ड्रॉन हुई है टू अमेजन फॉरेस्ट, ठीक है। नहीं ओनली डोट ड्यू टू का मतलब कि अब क्या है, अमेजन रेन फॉरेस्ट पे ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, यही नहीं कि फायर्स की वजह से, नो, इवन कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जब से आई है तब हर एक चीज़ की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है। 2019 में देखा जाए तो nearly 17% Amazon rain forest already cleared हो चुका है या बर्न हो चुका है सिंस 1970। मतलब आप देख सकते हो नियर अबाउट इन 50 सालों में ऑलरेडी जो 17% अमेजन रेन फॉरेस्ट है वो डिक्लाइन हो चुका है। अब इसके कंसर्न्स क्या हैं, देखो कंसर्न्स तो यही है कि जो रेन फॉरेस्ट है कहीं ना कहीं क्या है बहुत ज़्यादा ब्लीड कर रहा है थ्रू डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। ये अब ऑफ कोर्स अगर आप डिफॉरेस्टेशन करोगे तो जो कार्बन कैप्चर जो इतने फॉरेस्ट करते हैं, कार्बन जो एब्जॉर्ब करते हैं, वो एबिलिटी वो लूज़ कर देंगे और उल्टा क्या करेंगे, कार्बन को ज़्यादा रिलीज़ करेंगे थ्रू कंबशन। अगर एनुअल फायर्स इस तरह ही अमेजोन को ऐसे कर्टेल करती रही तो ये धीरे धीरे क्या है, हमारा जो वर्ल्ड का जो अमेजोन रेन फॉरेस्ट है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट कार्बन सिंक है, वो प्रोग्रेसिवली क्या करेगा, कार्बन सिंक से क्या करेगा, कन्वर्ट होके क्या करेगा, उल्टा मोर कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करेगा, ठीक है। तो अब क्या है, काफ़ी रिसर्चर्स ने ऐसा प्रेडिक्ट किया है कि डिफोरेस्टेशन अगर इसी तरह से होता रहा तो कहीं ना कहीं जो अमेजोन है वो कन्वर्ट हो जाएगा, ट्रांसफॉर्म हो जाएगा इनटू सेमी एरिड सावना, ठीक है। अगर डिफोरेस्टेशन रेन फॉरेस्ट का ऐसे ही होता रहा और अगर 20 टू 25% ऑफ टोटल डिफोरेस्टेशन हो गया तो ये क्या आएगा, एक तरह से डेजर्टिफिकेशन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा अमेजोन बेसिन की, ठीक है। अब हमारे लिए अमेजोन इतना सिग्निफिकेंट क्यों है, क्योंकि जो अमेजोन, अमेजोन रेन फॉरेस्ट है वो नियरली 8 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का एरिया को कवर करता है, which is larger than the whole Australia, ठीक है। तो और ये ऑलरेडी यहाँ पे जो बायोडाइवर्सिटी है वो बहुत ज़्यादा लार्ज है, बहुत ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। और ये क्या करता है, जो हमारा ग्लोबल वर्ल्ड का जो भी कार्बन एमिशंस हैं उसको बैलेंस करके रखता है by absorbing more carbon dioxide from the atmosphere, और बहुत ज़्यादा एक अच्छा रोल अपनाता है and plays a important role in global water cycle and stabilising global climate and the rainfall, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो साउथ अमेरिका के नॉर्दर्न पार्ट में अमेजोन रेन फॉरेस्ट कितनी कितनी कंट्री से होकर गुजरता है, तो हम देख लेते हैं। Amazon mainly large tropical rain forest है और अमेजोन रिवर के ड्रेनेज बेसिन को ऑक्यूपाई कर रखा है। नॉर्दर्न साउथ अमेरिका में ये है और कवरिंग कितना एरिया है इसमें, नियर अबाउट 60 लाख स्क्वायर किलोमीटर ये एरिया को कवर किया हुआ है। इसके अंदर अगर देखा जाए तो ब्राज़ील का 40% टोटल एरिया है और bounded by Guiana highland, north में इसके गुआना हाईलैंड हैं, वेस्ट में एंडीज़ हैं, ब्राज़ीलियन सेंट्रल प्लेट्यू इसके साउथ में है और अटलांटिक ओशन इसके ईस्ट में, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो ये सब, ठीक है। तो ठीक है, तो बेसिन इसको 8 कंट्रीज़ के साथ शेयर किया गया। साउथ अमेरिका में टोटल 13 कंट्रीज़ हैं, तो 8 कंट्रीज़ ने शेयर किया हुआ इसको, Brazil, Bolivia, Peru, Ecuador, Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname और as well as French Guiana की भी ओवरसीज टेरिटरीज से शेयर किया गया। सो गाइज आई होप आपको समझ में आया होगा। तो चलिए इसके जो प्रीलिम्स न्यूज़ है ओनली प्रीलिम्स कॉन्टेक्स्ट तो हम पढ़ लेते हैं। इकोसिस्टम सर्विसेज हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो ये मैं आपको दोबारा नहीं करवाऊंगी। तो फैक्ट फॉर प्रीलिम में देखो गाइस, युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध, तो गाइस ये जो प्रोग्राम है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। ये एंटी पोल्यूशन कैंपेन है ताकि हम क्या कर सके, एयर पोल्यूशन जो मेनली दिल्ली में विंटर के ड्यूरिंग होता है तो उसको रिड्यूस कर सकें। ये कैंपेन में हम इन्होंने ग्रीन दिल्ली ऐप भी रिलीज़ करी है और एक वार रूम को क्रिएट किया है जिसमें वो मॉनिटर कर सकते हैं कि क्या प्रोग्रेस है, क्या मतलब लिक्विड सॉल्यूशन की प्रोसेसिंग है, ताकि हम स्टबल बर्निंग को कर्ब कर सकें। And hotspot specific action plan, मतलब हॉटस्पॉट का मतलब जिस प्लेस पे ज़्यादा पोल्यूशन है तो उनसे रिलेटेड स्पेसिफिक उस एरिया से रिलेटेड हम क्या प्लान्स लेके चल सकें। देखो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, तो इसमें सबसे पहली बात ये होगी, ये रजिस्टर्ड सोसाइटी है, किसके under, society registration act of 1890 और नवंबर 24 2005 में इसको सेटअप किया गया था। देखो इसका एम यही है कि डोप फ्री स्पोर्ट्स को लिया जाए। तो गाइस डोप फ्री स्पोर्ट्स का मतलब क्या होता है, लाइक आपको पता है जो लोग कुछ हार्म ग्रोथ, मतलब कि ऐसे हाँ मतलब कि ड्रग्स ले लेते हैं ताकि उनका जो भी है प्रोटीन्स विटामिन जो भी है इस तरह के ले लेते हैं जो कि खेल में अलाउड नहीं होता, ठीक है, जो उनकी टेम्प्रेरी वे में उनकी एनर्जी बढ़ा देता है, तो इन सबको फ्री रखने के लिए क्या है इसको लॉन्च किया गया था। इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव यही है कि हम क्या कर सकें, anti doping rules as per world anti doping agency code के अकॉर्डिंग इंप्लीमेंट कर सकें और डोप कंट्रोल प्रोग्राम को रेगुलेट कर सकें एंड एजुकेशन एंड रिसर्च को प्रमोट कर सके, क्रिएटिंग अवेयरनेस अबाउट डोपिंग और उसके इल इफेक्ट, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया था coalition for epidemic preparedness effectiveness.
स्मार्ट मिसाइल भी हमने कर लिया था, ये भी हमने कर लिया था वयनाड कोझिकोड टनल प्रोजेक्ट, ठीक है, ये आपके ना 900 करोड़ का प्रोजेक्ट है, ये कोई भी आपसे पूछने वाला नहीं है। वर्ल्ड हैबिटेट डे, तो गाइस अभी क्या है जो यूएन ने डेजिग्नेट किया है कि अक्टूबर का हर फर्स्ट मंडे को हम क्या करेंगे, वर्ल्ड हैबिटेट डे की तरह क्या करा करेंगे, सेलिब्रेट किया करेंगे, ताकि हम अपनी टाउन्स, अपनी सिटीज़ की क्या सिचुएशन है, क्या स्टेट है, उन पर एक रिफ्लेक्ट कर सकें और हर का and the basic right of adequate shelter, ठीक है। इस डे से हम क्या करेंगे, हम वर्ल्ड को रिमाइंड करेंगे कि हमारे पास भी पावर है, हमारी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने सिटीज़ और अपने टाउन्स का जो फ्यूचर है उसे शेप कर सकें। वर्ल्ड हैबिटेट सबसे पहले 1985 में एस्टेब्लिश किया गया था, किसके द्वारा, यूएन जनरल असेंबली के द्वारा थ्रू रिजोल्यूशन 4022, और सबसे पहले इसको 1986 में सेलिब्रेट किया गया था। एडजुवेंट क्या होता है गाइस, एडजुवेंट क्या होता है, एक इम्यूनोलॉजिकल एजेंट होता है। मतलब अभी देखो आपको पता है कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन बन रहा है, तो ये क्या करेगा, वैक्सीन के अंदर इस चीज़ को ऐड किया जाएगा। जब हम इसको ऐड करेंगे तो ये क्या करेगा, उस वैक्सीन का जो इम्यून रिस्पॉन्स है उसे बढ़ा देगा। मतलब कि अब वो जो वैक्सीन है वो ज़्यादा एंटीबायोटिक्स को प्रोड्यूस करेगा और लॉन्गर लास्टिंग इम्यूनिटी क्या करेगा, बूस्ट करेगा, ताकि हम क्या कर सकें, जो एंटीजन जो हमें नीड है उसको कम से कम हम डोज ले सकें, ठीक है। अभी न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि जो भारत बायोटेक है आपको पता है वो कोवैक्सीन वैक्सीन बना रहा है कोविड नाइन्टीन की, तो वो अभी किसके एग्रीमेंट में आया है, कंसास बेस्ड वीरोवैक्स, इसके साथ इसने एग्रीमेंट किया है, ताकि वो क्या करेगा, जो एडजुवेंट है उसे ऐड करेगा अपने कोवैक्स वैक्सीन में। दैट इज़ द, देखो आप इसका नाम पढ़ लो, that is the Ali hydroxyquin second, तो इसको ऐड करेगा। अब आते हैं डेयरिंग सिटीज़ कॉन्फ्रेंस, ये लास्ट न्यूज़ है। देखो अभी दिल्ली चीफ मिनिस्टर जो आपको पता है अरविंद केजरीवाल को बुलाया गया कि आप क्या करो, वहाँ पे स्पीक करो, लेक्चर दो at the daring cities cities 2020। तो हम सबसे पहले ये पढ़ लेते हैं डेयरिंग सिटीज़ है क्या। देखो डेयरिंग सिटीज़ एक ग्लोबल फोरम है on climate change, urban leaders की है, ताकि हम क्या कर सकें, क्लाइमेट इमरजेंसी को टैकल कर सकें, स्पेशली कब, in the context of COVID nineteen pandemic. ये कॉन्फ्रेंस, ये वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई है, देखो ठीक है। कॉन्फ्रेंस किस लिए फोकस करती है कि हमने नेशनल कैपिटल में क्या क्या अपने स्टेप्स लिए गए हैं, मतलब दिल्ली में उन्होंने क्या क्या स्टेप्स लिए गए हैं regarding climate change issues and the sustainability. ये किसके द्वारा होस्ट की गई है, I C L E I, that is the local government for sustainability and Bonn city, और सपोर्ट किसके साथ, जर्मन गवर्नमेंट है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको INSIGHTS की भी करवा दी है डेली करंट अफेयर। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।